इस शो के फुल एपिसोड्स देखने के लिए Z5 आप डाउनलोड करें शादी की बात है जल्दबाजी में पहले अपनी शादी तो याद कर लो फिर मुझे ग्यान देना और पापा आप ही ने तो कहा था कि पहले पंखुडी को मनाओ लो मान गई है वो अब टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए देख रहे थे होली होले दिन हम दोनों मिलका बड़ी ख्यके-ख्यके कर रहे थे अरे अभी तो महराणी ने कदम भी नहीं रखे गर में उससे पहले घरवालों के फूट भी डाल दी उसने बुआ आप मेरी होने वाली पत्नी के बारे में बात कर रही है जो देख बेटा हसन में खेलने तक ठीक है लेकिन ये शादी और फिर हमारे परिवार में प्रेम विवा नहीं होते हैं देख बेटा मैं तेरी शादी न एक बड़े रुत्बे वाले परिवार में करना चाहता हूँ ना ही मुझे रुत्बा चाहिए पापा और ना ही बड़ा खानदान पंखुडी चाहिए बस मुझे लगा जमानी का जोश्य उतर जाएगा लेकिन तू तो अपनी मनमानी पे उतर आया उसमन हो इस लड़की ने तुझे अपने वश्मे कर लिया है माबुची मैं भी नहीं चाहती हो कि ये शादी हो यूगि संजु और पंखुडी एक दूसरे के लिए सही नहीं है पर पंखुडी ने कुछ भी नहीं किया तो आप उसके बारे में ऐसी बाते मत करिये शर्मी की सारी हदें पार करकरके आधी रात को संजु के कमरे में आई और उसने कुछ नहीं किया कब तक एक ही बात बोलते रहेंगे पापा हम प्यार करते हैं एक दूसरे से अगर वो मिलने आ भी गई तो क्या गलत कर दिया देख संजु ऐसी जिद में लिया हो तेरा फैसला कोई भी नहीं मानेगा और ये भी कोई मेल हुआ संजु तुझे किस गरीब से नहीं बलकि किसी मिस वर्ल्ड से शादी करनी चाहिए हैं मतलब आप लोगों में से कोई मेरा साथ नहीं देगा तेरी हर जिद मानते हैं हम एकनि इस पात का तो कोई सरपहर ही नहीं है ठीक है कि अजिए टोड़ने से क्या होगा बागुरी बात तो कर अगवा के है तुझे तुझे तुनिया को धोका देते वागुर अग़ अपने बेटे के साथ ऐसा करोगा ये मैंने कभी नहीं सोचा था पर मैं भी आप ही का खोनूं पापा मेरे साथ ऐसा कियाना तो आपको बहु तु ऐसे नहीं मानेंगा चल यहां से चाल आप गलत कर रहे हैं पापा मैं कराओ त्याना जाए था पापा ये नहीं करना चाहे था पापा बहुत गलत कर दिया आपने वो लड़की तुझे पागल बना रही है और तु पागल बनने कचार कि मैं ऐसे होने नहीं दूंगा